नमस्कार प्यारे साथियों, मैं आपके साथ आपका दोस्त राजीव। साथियों, आप सभी जानते हैं कि हमारे देश के अंदर नए संसद भवन का निर्माण हुआ है, जिसमें कि आपको ये भी पता है कि उसके उद्घाटन के लिए हमारे देश की वर्तमान राष्ट्रपति Dropadi murmu, जो आदिवासी समाज से आती हैं, उनको न्योता नहीं भेजा जाता है। इसके ऊपर भाई nawab Satpal tanwar, जो भीम सेना के चीफ हैं, उन्होंने माननीय प्रधानमंत्री जी को एक सवाल जवाब किया था इसके ऊपर कि आपने उनको न्योता क्यों नहीं भेजा। और इसी को लेकर पूरे बहुजन समाज में भी आक्रोश है, पूरे देश के अंदर भी आक्रोश है। और इसी के ऊपर बहन कुमारी Mayawati ji ने भी क्या कहा, साथियों इसी विषय पर आप लोगों से थोड़ी सी बात करूंगा। आपसे रिक्वेस्ट है, आप अगर चैनल पर बने हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इसका बेल आइकन प्रेस कर लें, वीडियो को एक लाइक ज़रूर दें, अपनी प्रतिक्रिया कमेंट में ज़रूर दें। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं आप लोगों के साथ। साथियों, हमारे देश के अंदर एक संसद भवन का निर्माण किया गया। इससे पहले भी कई वर्षों पहले संसद भवन का निर्माण हुआ, उसी तर्ज पर आज नए संसद भवन का निर्माण किया गया। लेकिन निर्माण कार्य तो पूरा हो चुका, अब उसके है उद्घाटन की बारी। उद्घाटन जब होना था 28 मई को, तो उसको लेकर भाई nawab Satpal tanwar, जो भीम सेना के चीफ हैं, उन्होंने मोदी जी पर तंज फिर से कसा था और फिर यही बोला है कि इस देश के लिए, इस देश की राष्ट्र धरोहर संसद भवन भी किसी धरोहर से कम नहीं है। संसद भवन का जो निर्माण किया गया है वो अच्छी बात है, लेकिन उसका नाम हमारे Ambedkar जी के नाम पर होना चाहिए। इसी को लेकर उन्होंने एक चीज़ और कही, 28 मई को हमारे देश के अंदर जो नए संसद भवन का जो उद्घाटन होना है, उसमें हमारे माननीय राष्ट्रपति जो Dropadi murmu है उनको तो नहीं बुलाया गया, हाँ लेकिन हमारे देश के जो वीर सावरकर रहे हैं, जिन्होंने कभी अंग्रेज़ों की गुलामी की थी, अंग्रेज़ों की गुलामगिरी करते थे, उनके जन्मदिन के ऊपर, उनकी जयंती के ऊपर इस नए parliament का उद्घाटन करने की बात को लेकर उन्होंने मोदी जी पर तंज कसा है और सीधे सीधे बोला है, इस देश की धरोहर भारतीय संसद भवन जिसका आप उद्घाटन करने जा रहे हैं, उस सावरकर के नाम पर करने जा रहे हैं जिसने अंग्रेज़ों के सामने मत्था रगड़ दिया, नाक रगड़ दी और यही कहा कि आप लोग जैसा कहेंगे मैं वैसा करूंगा, आप, आप लोगों का दास बनकर रहूंगा, जैसा हुक्म आप जारी करेंगे मैं उसके ऊपर ही काम करूंगा। ये चीज़ें भाई nawab Satpal tanwar ने लाइव आकर वीडियो में बताई कि आज हमारे देश के अंदर संसद भवन का निर्माण पूरा हो चुका है और अब उसके उद्घाटन की बारी है, तो उसके उद्घाटन के लिए हमारे माननीय प्रधान सॉरी हमारे माननीय राष्ट्रपति जी को भी न्योता नहीं भेजा जाता है। तो इससे बड़ी शर्मनाक बात क्या होगी कि हमारे देश की जो सर्वप्रथम नागरिक हैं, जिनको राष्ट्रपति का दर्जा प्राप्त है, उन्हीं को संसद भवन के उद्घाटन के लिए न्योता नहीं भेजा जाता है। और इसी के ऊपर मायावती जो बसपा सुप्रीमो है, उन्होंने भी इस चीज़ को कहा है कि ये बहुत शर्मनाक बात है कि हमारे देश की माननीय राष्ट्रपति Dropadi murmu जी को न्योता नहीं भेजा। ये बहुत निंदनीय बात है पूरे समाज के लिए, पूरे देश के लिए कि जो प्रथम नागरिक हैं हमारे देश की, हमारे राष्ट्र की, उनको न्योता नहीं भेजा जाता है। यहाँ से साफ-साफ पता चलता है कि इस देश के अंदर ये मनुवादी व्यवस्था यहाँ पर सिर्फ मनुवादी तरीके से कानून करती, अ, काम करती है। यहाँ पर दलितों, एस टी एस सी शोषितों के लिए कोई जगह नहीं है। अब आप इससे भी अंदाज़ा लगा लीजिए, देश की राजनीति में भी ये चीज़ आज भी खटक रही है और दलितों का आगे बढ़ना ये इन लोगों को खटकता है। इस देश की आदिवासी महिला आज देश की राष्ट्रपति बनी हुई है, ये इन लोगों को खलता है, इसलिए उनको शायद न्योता नहीं भेजा गया। साथियों, हमारे संसद भवन का निर्माण जब किया गया तो उसमें भी एस टी एस सी समाज के लोगों के द्वारा किया गया। एस टी एस सी समाज के मजदूर वर्ग के लोगों ने उसमें खून पसीना बहाकर अपनी मेहनत लगाई है। उन मेहनत के नतीजे के ऊपर ही भारतीय संसद बनाया गया है। इससे पहले जो भारतीय संसद जो पुराना बना है वो भी खून पसीने की मेहनत के ऊपर ही बना है। साथियों, आपको एक बात और कहना चाहूँगा, हमारे देश का जो संसद भवन है वो हमारे लिए किसी राष्ट्र धरोहर से कम नहीं है। और इससे पहले उसमें एक बवाल और भी हुआ था कि हमारे जो नए संसद भवन का निर्माण हुआ है उसमें हमारे Baba saheb Ambedkar की फ़ोटो को नहीं लगाया गया। इससे पहले जो पुराना संसद भवन है उसमें हमारे बाबा साहेब की फ़ोटो लगी हुई है, लेकिन नए संसद में इसको नहीं लगाया गया। तो ये बहुत ही शर्मनाक बात है और हमारे महापुरुषों का भी अपमान है। साथ ही इस सब के लिए आप सबको भी मुहिम छेड़ने की ज़रूरत है और एकजुट होने की ज़रूरत है। आज पूरे देश में इस चीज़ के ऊपर आवाज़ उठनी चाहिए कि हमारे बाबा साहेब की फ़ोटो नए संसद भवन के ऊपर क्यों नहीं लगाई गई, जबकि हमारे देश के सबसे पहले इंसान ऐसे रहे जो बत्तीस डिग्री धारक हैं, जो कोलंबिया यूनिवर्सिटी तक पहुंचने वाले हैं, जिन्होंने भारतीय संविधान की रचना की है। हर वर्ग के इंसान को, हर वर्ग की महिला को, फिर S T, S C, O B C, general कोई भी हो, सब कास्ट की महिलाओं को समान दर्जा, समान शिक्षा का, समान आगे बढ़ने का, समान जगह नौकरी करने का अधिकार दिया है। लेकिन हमारे देश के अंदर हमारे बाबा साहेब का अपमान हम लोग सहन नहीं करेंगे। साथ ही हमारे देश के अंदर संसद भवन का निर्माण हुआ है, अच्छी बात है, जो सब पूरे देश के लिए गर्व की बात है। लेकिन ये जो इसका उद्घाटन किया जा रहा है अट्ठाईस मई को सावरकर की जयंती के दिन, ये बहुत गलत बात है। इसके लिए nawab Satpal tanwar ने भी मोदी जी को घेरा है और कहा है हमारे देश के अंदर बड़े से बड़े महापुरुष रहे हैं जो शहीद भी हुए हैं और पैदा भी हुए हैं। हमारे अंबेडकर जी की जयंती थी, उनके जयंती के ऊपर ही इसका उद्घाटन कर देना चाहिए था। हमारे भगत सिंह जी रहे हैं, लाल रहे हैं, lala lajpat rai रहे हैं, Subhash Chandra Bose रहे हैं, अनेकों महापुरुष रहे हैं जिनकी जयंती भी हुई है और उनके शहीदी दिवस भी रहे हैं। उनके शहीदी दिवस के ऊपर इस संसद भवन का उद्घाटन कर देना चाहिए था। लेकिन संसद भवन का उद्घाटन किया जा रहा है उस इंसान के नाम पर, उस इंसान की जयंती पर जो इस देश का बेड़ा गर्क करने पर लगा था, जिसने अंग्रेज़ों की गुलामी की, चमचागिरी की। और इस देश के अंदर आप सभी को पता है वर्तमान स्थिति भी ऐसी बनी हुई है, वर्तमान सरकार भी इस प्रकार की बनी हुई है जहाँ पर ये सिर्फ दलितों और शोषितों का हमेशा हनन करने की कोशिश करते हैं, उनके हक अधिकार को छीनने की बात करते हैं। मैं साथियों आप लोगों से एक ही गुजारिश करना चाहूँगा, आप लोग अगर वीडियो पर बने हो तो आप लोगों की जो भी प्रतिक्रिया होगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा कि संसद भवन का निर्माण जब किया गया कि हमारे देश का जो संसद भवन बना है उसका नाम अंबेडकर जी के नाम पर रखा जाना चाहिए या, और हमारे देश की जो माननीय राष्ट्रपति महोदय हैं Dropadi murmu जी, उनको भी वहाँ पर सम्मान के साथ बुलाना चाहिए, न्योता भेजना चाहिए। अगर ऐसा नहीं होता ये देखिए बहुत शर्मनाक बात होगी हमारे एस टी समाज के लिए, पूरे देश के लिए कि हमारे देश की प्रथम सर्वप्रथम महिला, हमारे देश की जो सर्वप्रथम नागरिक हैं जिनको राष्ट्रपति का दर्जा प्राप्त है, अगर उनको न्योता नहीं भेजा जाता है, ये पूरे देश के लिए, पूरे S T S C O B C समाज के लिए शर्मनाक बात है। और ये मनमानी तरीके से सरकार जो चल रही है ये अपने तरीके से कानून बनाती है और अपने तरीके से इनको फॉलो करवाने की कोशिश करती है। इसलिए साथियों मुहिम छेड़िए इस सिस्टम के खिलाफ, ऐसी सरकार के खिलाफ जो सबको अपने हक अधिकार छीनने की बात करती है और जो गरीबों के हक छीनने की बात करती है। साथियों आप लोगों की जो भी राय होगी कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। Bhim Sena chief भाई nawab Satpal tanwar और बहन कुमारी Mayawati ji और Dropadi murmu जी जो इस देश के लिए, बहुजन समाज के लिए काम करते हैं और बाबा साहेब के मिशन को आगे लेकर चलते हैं, उनका सही कहना है कि बाबा साहेब की नाम पर ही संसद भवन का नाम रखा जाना चाहिए और किसी महापुरुष के नाम पर ही इस देश के संसद भवन का उद्घाटन किया जाना चाहिए। साथियों आप लोगों से बस एक गुजारिश करना चाहता हूं, आप अगर वीडियो पर बने हुए हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, वीडियो के ऊपर एक लाइक ज़रूर दीजिएगा और अच्छी वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, इसका बेल आइकन प्रेस करना ताकि नई वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो मिलते हैं किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए जय भीम, जय संविधान। आगे बढ़ते रहिए, पढ़ते रहिए, अपने महापुरुषों का नाम रोशन कीजिए। मिलते हैं किसी और वीडियो में, टेक केयर।